Hi everyone, welcome to Infinitesimal. My name is Rajan. आज इस वीडियो में RRB PO 2024 के प्रिपरेशन को कैसे की जाए उसका कंप्लीट रोड मैप यहाँ पे डिस्कस करने वाला हूँ। एज ए एस्पिरेंट जब भी आप कोई स्ट्रैटेजी वाली वीडियो पे क्लिक करते हो, रोड मैप वाली वीडियो पे क्लिक करते हो, तो what is your need, क्या आपको एक्सपेक्टेशन रहती है? कुछ तो मन में रहा होगा ना कि सर ये चीज़ें मुझे मिलनी चाहिए। तो एक जनरल स्ट्रैटेजी वीडियो में आपको ये चार चीज़ें देखने को मिलनी चाहिए। फर्स्ट कि सर आप ये बता दो कि हमारे पास टाइम कितना है प्रिपरेशन के लिए। Then उस पेपर के रेस्पेक्ट में जैसे RRB PO की बात कर रहे हैं तो tell me about the exam pattern, syllabus क्या है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के बारे में थोड़ा बताइए, डिफिकल्टी लेवल के बारे में बताइए, then sources क्या क्या फॉलो करने चाहिए subject wise, and fourth is your actual study कि सर सोर्सेज तो पता चल गया कि क्वांट में ये बुक फॉलो करनी है या फिर ये मॉक टेस्ट फॉलो करना है, ये पीडीएफ फॉलो करना है, but how to actually study quant ये पता नहीं है मुझे, तो ये बताइए थोड़ा ज़्यादा, ठीक है। तो सारी चीज़ें बात करेंगे। तो ये चार आपकी रिक्वायरमेंट है, ऐसा मैं मान के चल रहा हूँ। तो फर्स्ट टाइम इन हैंड, लग रहा होगा आपको कि बहुत सारा टाइम है, टाइम ज़्यादा नहीं है। मैं ये मान के चल रहा हूँ कि आप लोग अप्रैल से अच्छे से प्रिपरेशन स्टार्ट करेंगे। अभी दस दिन है नो डाउट, बट स्टिल ये दस दिन कैसे बीतेंगे आपको पता नहीं चलेगा, क्योंकि आप सोर्सेज कलेक्ट करेंगे, ये सब में करेंगे। तो मैं दस दिन को छोड़ रहा हूँ। रफली अगर देखा जाए जो आपका डेट आया है कि तीन अगस्त ऐसा लिखा हुआ है, तो एक सौ बीस दिन का टाइम है रफली आपके पास। लेकिन इतना है कि सफिशिएंट टाइम है, आप आराम से कर सकते हैं, बिगिनर भी स्टार्ट कर सकते हैं और जो मेंस ऑलरेडी दे चुके हैं, जिनका मेंस में प्रॉब्लम है, वो और अच्छे से अपने प्रिपरेशन को पॉलिश कर सकते हैं। कैसे करना है लेकिन आगे बताता हूँ। Let us now talk about exam pattern, syllabus and previous year question. तो मैं बहुत ज़्यादा टाइम स्पेंड नहीं करना चाहता कि देखो ये आपका ऐसा है, क्योंकि मैंने एक बहुत अच्छी चीज़ कर दी है आप लोगों के लिए ऑलरेडी। अगर आप ऐप पे जाओगे या Website पे जाओगे हमारे, तो एक ब्लॉग सेक्शन करके आपको मिलेगा RRB PO का, इस पर क्लिक करना, आपको पूरा पैटर्न प्री मेंस किस कितने फेजेस होते हैं सब कुछ, इंक्लूडिंग कंप्यूटर का आपका प्लेलिस्ट कौन सा यूज़ करना है, बुक्स कौन से यूज़ करने हैं, सारी चीज़ें वहाँ पे दे दी है मैंने। अगर आप कोई वर्किंग एस्पिरेंट है, आपका टाइम मैनेज नहीं हो रहा है, तो आप इसको भी चेक कर सकते हैं। इसमें मैंने सारी चीज़ें बताई हैं कि बहुत शॉर्ट में मैंने लिखा है, जिससे कि आपका ज़्यादा टाइम खराब ना हो, आप आराम से चीज़ें आपको जो चाहिए वो मिल सके। एक इंपॉर्टेंट चीज़ बहुत ज़्यादा है, that is previous year question, क्योंकि आईबीपीएस और एसबीआई का अगर पेपर का लेवल देखें तो that is थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है कंपेयर करें अगर आरआरबी से। आरआरबी का लेवल जानना बहुत इंपॉर्टेंट है, जिससे कि आप अच्छे से भांप पाएं कि हाँ इस लेवल तक की मुझे प्रिपरेशन करनी है, चाहे वो क्लरिकल एग्जाम का हो या RRB PO का हो। इसका आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कहाँ पे मिलेगा, तो either you can search on Guidely या फिर अड्डा पे चेक कर सकते हो या टेक्स्ट बुक पे, कहीं पे भी गूगल पे आप सर्च करना तो आपको मिल जाएगा। But make sure to check the previous year definitely. Now next, देखो मैंने सोर्सेज को यहाँ पे ना दो पार्ट में डिवाइड किया है कि अगर आप क्वांट की ही बात करते हो तो क्वांट के अंदर आपको दो चीजें करनी होंगी। सोर्सेज जो है दो तरीके से आपको खोजना है। फर्स्ट is concept, कि आपको कॉन्सेप्ट की क्लैरिटी भी तो चाहिए। तो एक एग्जांपल लिया मैंने मिक्सचर एलिगेशन का। अगर आप फ्री वाले बच्चे हैं, आपने कोई पेड कोर्स हमारा नहीं लिया है और कहीं पे भी दूसरी जगह नहीं लिया है, तो आप यूट्यूब से पढ़ना चाहते हैं तो सबसे अच्छा होगा। और मैं पेड वाले बच्चों को भी बोलो, बोलना चाहूँगा कि अगर आप अभी कोई लाइव कोर्स को देख रहे हैं तो अभी स्टार्टिंग से अगर आप वो कोर्स स्टार्ट करोगे ना तो it will be little difficult for you, क्योंकि एक टीचर आपको लाइव क्लास में बताएगा अभी से, जैसे मान लो कि परसेंटेज स्टार्ट करवाता है अभी, तो दिक्कत क्या होगी आपको कि टीचर अभी पढ़ाएगा, उसका भी प्रोग्रेस करना है, आपको खुद भी सीखना है, खुद भी प्रैक्टिस करना है, तो ये चार महीना टाइम कम लगेगा आपको। लेना ही चाहते हैं तो रिकॉर्डेड फॉर्मेट में ले लीजिए, वो अगर आपको मिलता है कहीं से, या फिर अगर आप यूट्यूब पे हैं तो आपको बहुत सारी प्लेलिस्ट मिल जाएगी, मेरे मेरे भी हैं, दूसरे टीचर्स की भी हैं, जिसको आप फॉलो करते हैं। अगर आप ये स्ट्रेटजी वीडियो देख रहे हैं, दूसरे दूसरे टीचर से भी पढ़ते हैं, I am all okay with that. आप उनकी रिकॉर्डेड वीडियो निकाल लीजिए कोई भी एक पर्टिकुलर चैप्टर की, जैसे मैंने मिक्सचर एलिगेशन का एग्जाम्पल दिया, आप हमारे लाइक प्लेलिस्ट में जाओगे तो आपको अरिथमेटिक चैप्टर का एक प्लेलिस्ट मिलेगा जहाँ पे मैंने कंप्लीट मिक्सचर एलिगेशन डाला हुआ है, तो आप कॉन्सेप्ट वहाँ से सीख लोगे। ये जैसे ही कंप्लीट हुआ तो अब आपको प्रैक्टिस करनी है। कई बच्चे ये पहले करने लग जाते हैं, सोचते हैं कि प्रैक्टिस से ही हो जाएगा। नो, बहुत सारी चीज़ें होती हैं एक चैप्टर के अंदर, सारी चीज़ें आपको पता चली कि नहीं, उसके लिए क्या हुआ, पहले कॉन्सेप्ट की नॉलेज इकट्ठा करनी पड़ेगी, चाहे आप मेंस आपने दिया भी क्यों ना हो तब भी, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि मेरे पेड बैच में ही मेरे को देखने को मिला है कि कोई बच्चा मेंस दे के भी आया है, ibps PO का मेंस देने आया है, जब हमने बेसिक पढ़ाया तो उसको ये चीज़ पता नहीं थी और वो गलत कर रहा था, ठीक है। तो ये चीज़ आपको आइडेंटिफाई करनी पड़ेगी, वो कॉन्सेप्ट से आपका क्लियर होगा। एक चैप्टर हो गया, then अब सिंगल चैप्टर हुआ ना, तो आप जब प्रैक्टिस करने जाओगे तो प्रैक्टिस में आपके पास बहुत सारे सोर्सेस है। मैंने यहाँ पे जैसे मॉक टेस्ट लिखा है, most of the student go for this mock test, लेकिन एक चैप्टर कंप्लीट करके मॉक टेस्ट पे जाओगे ना तो you will see कि मेरे को एक क्वेश्चन मिला प्रीलिम्स में, मान लो मिक्सचर एलिगेशन का, तो कोई काम उतना ज़्यादा नहीं हुआ, आपको अपना प्रोग्रेस अच्छे से समझ नहीं आएगा। तो इसलिए बेटर है कि हम चैप्टर वाइज प्रैक्टिस करें। तो चैप्टर वाइज प्रैक्टिस के लिए आपको कोई याद होगा लास्ट ईयर मैंने गणित पत्रिका निकाली थी, जहाँ पे मैंने क्वांट का आपको पूरा का पूरा दिया था, रीजनिंग का भी मैंने इस साल सोचा है कि आपको प्रोवाइड करेंगे। अगर आप वो नहीं फॉलो करना चाहते, आपके पास कोई एक बुक है, मान लीजिए सर्वेश वर्मा की बुक है, आप उसको फॉलो कर सकते हैं। जो भी चैप्टर कंप्लीट किया, go for chapter wise practice, उसको कंप्लीट कीजिए। और जब चार पांच चैप्टर आपने कंप्लीट कर लिया है ना, तब आप क्या कर सकते हैं, सेक्शनल या फिर मॉक टेस्ट लगा सकते हैं उस पर्टिकुलर सेक्शन की। जैसे क्वांट में मान लो आपने पांच छह चैप्टर कर लिया है, now you are ready कि हम मॉक टेस्ट दे लें। और इसमें आप ये ध्यान रखिएगा, जैसे क्वांट का मैंने एग्जाम्पल लिया तो आप मिक्सचर एलिगेशन कर रहे हैं, आपने स्पीड टाइम एंड डिस्टेंस कर लिया, ठीक है, ठीक है, फिर नंबर सिस्टम कर लिया, परसेंटेज कर लिया, एवरेज कर लिया, ये अरिथमेटिक सेक्शन कर रहे हैं। इसमें और भी दो सेक्शन है, न्यूमेरिकल एबिलिटी भी है और डीआई भी है, तो उनको इग्नोर नहीं करना है। आप ऐसा कीजिए कि अगर वीक में मान लीजिए दो या तीन दिन आप अरिथमेटिक लेते हैं तो बाकी के दो दिन आप अरिथमेटिक और जो आपका डीआई है उसको देखिए, क्योंकि वो भी प्रीलिम्स में आने वाला है। और जब आप मॉक टेस्ट देंगे तो मेजॉरिटी आपको अभी देखने को मिलेगा कि अरिथमेटिक का उतना ज़्यादा रोल नहीं है, अभी ज़्यादा आपको रोल दिखेगा डीआई का, क्वाड्रेटिक का, तो आप सोचेंगे कि उसको ज़्यादा पढ़ें तो हो जाएगा। नो, दोनों का बैलेंस बनाना पड़ेगा, क्योंकि मेंस में आपको आके अरिथमेटिक डर आएगा। तो अरिथमेटिक की नॉलेज बहुत अच्छे से लेनी ज़्यादा ज़रूरत कि अगर सात दिन का वीक है आपका, उसमें से तीन दिन आप अरिथमेटिक के लिए निकालिए, बाकी दिन आप डीआई भी कीजिए, न्यूमेरिकल एबिलिटी भी कीजिए, और एक दिन आके लास्ट में मॉक टेस्ट भी दे सकते हैं अगर आपका बहुत सारा चैप्टर प्रिपेयर हो गया तब। दो तीन चैप्टर प्रिपेयर हुए हैं तो don't go for mock test, go for chapter wise.
अगर आप प्री का देखना चाहते हैं तो गणित पत्रिका हमने लास्ट ईयर निकाली थी, इस बार अभी एक्सपायर हो चुका है, लेकिन मैंने कहा था कि आप लोगों के लिए अपडेट कर रहे हैं। तो मैंने ट्राई किया है कि जो भी बच्चे मेरे से पढ़ते हैं, जिन्होंने, जिनका सिलेक्शन हो गया, जिन्होंने क्वांट के नोट्स अच्छे से बनाए हैं, इस बार भी कुछ बच्चों ने अच्छे से नोट्स बनाए हैं, तो वो नोट्स आपको मैं गणित पत्रिका में इस बार देने वाला हूँ। मैंने कहा था अपडेट आएगा। अपडेट क्या है कि प्रैक्टिस सेट तो रहेगा ही, साथ में आपको ऊपर नोट्स मिल जाएंगे। जैसे मैं मिक्सचर एलिगेशन का एग्जांपल लेता हूँ तो नीचे पूरा चैप्टर वाइज नोट्स रहेंगे, ऊपर आपको लाइक, अ, उसके कंप्लीट नोट्स मिल जाएंगे जो हमने पढ़ाया है, जो बच्चे ने बनाया है। अब वो बच्चे के पर्सपेक्टिव से है कि उसको जो जो इंपॉर्टेंट लगा है वो लिखा है, तो एकदम से आपको सारे क्वेश्चंस नहीं मिलेंगे, लेकिन हाँ इंपॉर्टेंट जो भी कॉन्सेप्ट है वो मिल जाएगा, जिससे कि आपका कॉन्सेप्ट वाला पार्ट क्लियर हो जाए। Then आप गणित पत्रिका से जो भी क्वेश्चन आपको लगाना है लगाइए, हर एक चैप्टर में बहुत सारे क्वेश्चन मिलेंगे। और इसका डाउट होता है तो मैंने आपको बोला है कि हम लोग चैप्टर वाइज प्रैक्टिस करने वाले हैं, वो गणित पत्रिका से ही कर लेंगे। जो भी आपको डाउट होता है वो हम यूट्यूब पे डिस्कस कर लेंगे। This will be a better way of how you can proceed with quant. बस कुछ दिन रुकिए, 27-28 तारीख तक आपको मिल जाएगा। और कुछ एक बच्चे से मुझे बात करनी है जिनका अभी S B I P O में हो गया, उनसे भी मुझे नोट्स लेने हैं, ठीक है। तो उसका थोड़ा सा वेट कर लीजिएगा। तो इससे क्या होगा ना कि प्री वाला पार्ट आपका आराम से हो जाएगा। अगर हम मेंस की प्रिपरेशन की बात करें कि जो मेंस वाले बच्चे हैं, अब मेंस वाले बच्चों को भी चाहिए कि सर हम भी तो प्रिपेयर करना चाहते हैं, प्री तो हमारा ठीक है, आपको प्री भी करना पड़ेगा दोस्तों, ये ध्यान रखना। ऐसा नहीं कि प्री नहीं करना पड़ेगा, प्री के साथ साथ आपको ज़्यादा मेंस करने की जरूरत है, क्योंकि प्री आपका प्रॉब्लमेटिक एरिया नहीं है। मान लो जैसे हमारे वन ऑफ द स्टूडेंट थे गर्वित, उनको प्री में थोड़ी दिक्कत नहीं होती थी, एसबीआई क्लियर कर लिया उन्होंने इस बार। मेंस में दिक्कत थी तो उन्होंने मेंस की बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस की, है ना। तो ऐसे ही आपको अभी क्या करना चाहिए, मैं ये बोलूँगा कि आप ये देख लो पहले कौन कौन से चैप्टर आपको वीक लगता है थोड़े से, जिसको आपको अच्छी से नॉलेज नहीं है, उन पे आप बेसिक लेवल से काम कीजिए। जो चैप्टर आता है ना उन उसका सेक्शनल देने लग जाओ, मॉक से दे लो, या अगर आपने मान लीजिए गाइडली पीडीएफ लिया है तो वहां से कर सकते हैं, परम पीडीएफ लिया है वहां से कीजिए, कोई बुक है आपके पास, कोई दूसरे टीचर का कोर्स लिया है वहां से आप मेंस की प्रैक्टिस सेट कीजिए। मतलब मेंस उसके अकॉर्डिंग कीजिए, जो नहीं आता है उसका बेसिक, जो आता है उसका हाई लेवल का प्रैक्टिस। समझ गए? मेंस वाले भी आपको बता दिए, प्री वाले भी बता दिए। सेम गोज फॉर रीजनिंग। आप हमारे चैनल पे जाएंगे, इनइक्वालिटी की आपको पूरी वीडियोस मिलेंगी, सिलॉज की सारी वीडियोस मिलेंगी, फ्रीली अवेलेबल है, पूरा का पूरा डीप कॉन्सेप्ट के साथ। आप हर एक को चेक कर लेना, उसके बाद क्वेश्चन लगाओ। इंग्लिश में पहले आपको रीडिंग करनी पड़ेगी। रीडिंग के लिए आप अगर सोच रहे हैं कि सर कहाँ पढ़ें, एडिटोरियल पढ़ें, ये पढ़ें, वो पढ़ें, आप ऐप पे जाइएगा, मैंने फ्रीली अवेलेबल करवाया है इस बार, 50 के 50 आर्टिकल दिए हैं जिसमें आपको वोकैबुलरी भी दी है, मीनिंग भी आपको कैसे पढ़ना चाहिए, एक आर्टिकल में क्या क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट होती है वो सारी चीज़ें बताई है। पर्सपेक्टिव आपको लॉन्च किया था हमने। ग्रामर का भी आपको देना स्टार्ट कर ही दिया है, अप्रैल 15 तक आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी, वो सारी फ्रीली अवेलेबल होंगी। Telegram group पे भी मिल रहा है और हमारे ऐप पे भी मिल रहा है, जहाँ से आपको पढ़ना है वहाँ से पढ़ सकते हो। उसके बाद जो प्रैक्टिस वाला पार्ट है, जैसे आरसी वगैरह है, हमने यूट्यूब पे काफ़ी सारा करवाया है आरसी के बारे में, आरसी 99 आपको दिया था। स्टार्टिंग अगर बिगिनर से स्टार्ट करना चाहते हो तो पहले रीडिंग थोड़ा सा करो, 10 दिन आप रीडिंग कीजिए, जो पर्सपेक्टिव का आर्टिकल है, धीरे धीरे आपको आइडिया लगेगा कि हाँ कैसे पढ़ना होता है, देन आप बाकी चीज़ों को करिए। एकदम से ही क्वेश्चन पे आ जाओगे कि पैराजम्बल सीखने लग गए तो दिक्कत हो सकती है। कई बार आपको पैराजम्बल के सिंगल सेंटेंस ही समझ नहीं आते, वो कब आएंगे जब आप थोड़ा सा रीडिंग में इंप्रूव कर लोगे अपना। समझ गए कि how you have to study, first concept then practice and chapter wise करना पड़ेगा आपको।
और जब बल्क में कुछ चैप्टर हो जाए then only go for mock test. अभी से मॉक टेस्ट करना लग जाओगे तो दिक्कत हो जाएगी। जो प्रो लेवल के स्टूडेंट है वो आपको सजेस्ट करेंगे कि मॉक टेस्ट लगाइए, क्योंकि उनका क्लियर है, आपका क्लियर नहीं है। आपको अपना स्ट्रेंथ वीकनेस खुद को देखना पड़ेगा, खुद के अकॉर्डिंग प्रिपरेशन करोगे ना। आप गाइडेंस लीजिए, लेकिन एक दो से ले लिया बस। जैसे आज आप अगर ये स्ट्रेटजी वीडियो देख रहे हैं, आपको लग रहा है कि हाँ ये मेरे काम की बात है, आप कर रहे हैं सर मुझे ये प्रॉब्लम होती है, आपने सही बताया, तो आप इसको फॉलो कर सकते हैं। अगर आपको ये लगता नहीं है किसी दूसरे से आपने स्ट्रेटजी वीडियो देखी है वहाँ से आपको लगता है कि हाँ, तो आप उसको फॉलो कीजिए, लेकिन एक ही को करिए। आइदर मुझे कीजिए, किसी दूसरे को कीजिए, किसी तीसरे को कीजिए, दसवें नंबर को कीजिए, आपके ऊपर है। लेकिन एक को अगर चूज कर लिया ना कि आज इसको करना, मैंने मान लो कि बीस तारीख को आज सेलेक्ट कर लिया कि सर मुझे Infinitesimal सर्च को सर को फॉलो करना है, I will go till December, जब तक एग्जाम दे रहे हैं ना दिसंबर तक देंगे आप लोग, RRB PO में सिलेक्शन हो गया तो बहुत अच्छी बात है। अगर मान लीजिए आईबीपीएस या एसबीआई आपका टारगेट है तो दिसंबर तक मुझे फॉलो करना पड़ेगा, ये आपको लेके चलना पड़ेगा, तभी आप सीखोगे। एल्स तो सीख ही नहीं पाओगे मेरे से। कुछ दिन मेरे से पढ़ोगे फिर दूसरी जगह जाओगे, वहाँ पे कुछ नहीं पढ़ोगे तो वहाँ पे भी कुछ दिन आप पढ़ोगे उससे समझ नहीं आएगा, तो इससे दिक्कत हो जाएगी। जंप नहीं करना है, स्टेबिलिटी लानी है प्रिपरेशन में। स्टेबल माइंड रहेगा तो आप ज़्यादा अचीव कर सकते हो, अनस्टेबल माइंड रहेगा ना तो आज यहाँ से आपको कुछ गलतियाँ निकलेंगी कि ये टीचर में ये खराबी है, ये टीचर में ये खराबी है, वही निकालते रह जाओगे, कंपेयर करते रह जाओगे, और सिलेक्शन जो लेना चाहेगा वो लेके चला जाएगा। क्योंकि बहुत सारे बच्चे जनवरी से स्टार्ट कर चुके हैं, और सच बताऊंगा ना मैं आपको उनके नोट्स दिखाऊंगा ना तो आप डर जाओगे कि किस तरह की प्रिपरेशन कर रहे हैं वो लोग। ठीक है, तो थोड़ा सा आप पीछे हो, लेकिन ठीक है, मेहनत करके आगे बढ़ा जा सकता है, लेकिन पॉजिटिव वे में आज ही बढ़ना पड़ेगा, ये सोच के करना है। तो this is your first strategy जो मैं डिस्कस करना चाहता था। I tried कि जितना कंसाइज वे में बता सकूं, बताया है मैंने। सोर्सेज, मॉक टेस्ट अगर आपको देखना है तो you can go for any mock test, ठीक है। ऑलीबोर्ड हो गया, प्रैक्टिस मॉक हो गया, देन आपका गाइडली है, देन आपका स्मार्ट कीरा है, कोई भी जो भी आपका अफोर्डेबल लगता है वो आप कर सकते हो। गाइडली का पीडीएफ है अगर आपके पास तो वो कीजिए, नया कुछ लेने की जरूरत नहीं है, जो है आपके पास बस उसको अच्छे से फॉलो कीजिए। बट कॉन्सेप्ट प्रैक्टिस वाला जो पार्ट मैंने बताया वो बहुत इंपॉर्टेंट है, उस पर काम जरूर कीजिएगा, ठीक है। कंटेंट ज़्यादा जमा मत कीजिए, बहुत सारे आपको कंटेंट दिखेंगे कि मतलब क्वालिटी के हज़ार हज़ार क्वेश्चन आपको दे रहे हैं, नहीं ज़रूरत है यार, सौ क्वेश्चन कर लो बहुत है, सौ क्वेश्चन कर लो, सीख लो बस। सीख लोगे तो आपको हज़ार क्वेश्चन के लिए भी केपेबल बन जाओगे, सीखोगे नहीं तो हज़ार क्वेश्चन भी करके फायदा नहीं है। वो आपको देखना पड़ेगा कि कितनी रिक्वायरमेंट है, उसके अकॉर्डिंग ही चलना पड़ेगा, उतना टाइम नहीं है, इनफाइनाइट अमाउंट ऑफ टाइम। एक बात ध्यान रखिएगा कि इस वीडियो में मैंने आपको अभी तक मॉक टेस्ट कैसे देना है, क्वेश्चन कैसे एनालिसिस करना है वो नहीं बताया, क्योंकि ये आपका बिगिनर्स के लिए है। आप इन जनरल पहले पढ़ाई तो स्टार्ट कीजिए, टॉपिक्स को कंप्लीट तो कीजिए, तभी मॉक देंगे। क्योंकि अगर मैं स्टार्टिंग से ही आपको अभी मॉक के क्वेश्चन बताने लग गया कि मॉक के क्वेश्चन कैसे सेलेक्ट करेंगे आप, तो प्रॉब्लम हो जाएगी। क्योंकि आपको क्या है, आपको लगेगा कि सर वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, लेकिन पहले आपका इंपॉर्टेंट है कॉन्सेप्ट सीखना। अब अगर सारे चैप्टर्स हो जाते हैं आपके, मान लीजिए फिफ्टी परसेंट सिलेबस हो जाता है, then you can go for mocks. तब मैं आपको वो जब टाइम आएगा ना आपका, जब मुझे लगेगा कि हाँ आपने अभी कर लिया है, जो मैंने स्ट्रैटेजी बताई उसको फॉलो कर रहे हैं आप लोग, उसके बाद आपको वो वाली वीडियो भी मिल जाएगी। बट पहले आप इस पर काम कीजिए, पहले अपने कॉन्सेप्ट को स्ट्रॉन्ग कीजिए, ठीक है। तो मुझे इतनी ही बातें आपको बतानी थी। आई होप आपको वीडियो से कुछ आउटपुट मिला होगा। अगर ऐसा है तो आप लोग इसको लाइक कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में भी बताइएगा कि किस तरह से आपको ये हेल्प किया।
और अगर आपको लगता है कि शेयर करने की ज़रूरत है तो शेयर भी कीजिएगा, जिससे कि दूसरे एस्पिरेंट्स को भी इसका फ़ायदा पहुँच सके। इसी के साथ वीडियो को एंड करेंगे। Thank you so much and all the very best.